तो राम का जयकारा लगाना कहीं से गलत नहीं है। तो हमने ये भी कहा कि अगर राम का जयकारा लगाने से अगर हम पे एफआईआर होती है तो निश्चिंत रहे, आप एफआईआर की लिस्ट तैयार रखें, हम राम भक्त राम का जयकारा से पूरे शहर को भगवामय कर देंगे। उस भावना को लेकर के हम अपने मुख्यमंत्री के पास रखने की कोशिश किए, नम्र निवेदन किए, उन्हें हम आमंत्रित भी किए, आइए, क्योंकि आप भी एक सनातनी है और उसी के तहत आप आइए हमारे हजारीबाग रामनवमी इंटरनेशनल में आके देखिए। एक कंठ के नीचे जब दारू उतरता है ना तो मति और गति सब भ्रष्ट हो जाता है। राम राम भक्तों की रामनवमी है, उसकी रूपरेखा राम भक्त तय करेंगे, कोई शासन प्रशासन क्यों तय करेगी भाई? हमने हम अपना पर्व कैसे मनाएंगे, ये कोई प्रशासन कैसे तय, तय करेगा? ये सिर्फ और सिर्फ राम भक्त की टोली करेगी, तय करेगी कि उन राम भक्तों का ये राम जन्मोत्सव कैसे मनाना है। ये सिर्फ राम भक्त तय कर सकते हैं, कोई शासन प्रशासन कोई सरकार तय नहीं कर सकती।
हजारीबाग में रामनवमी का मुद्दा विधानसभा तक पहुंच चुका है। विधानसभा में जो हजारीबाग में जो लोग रामनवमी जुलूस को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे थे, वो लोग विधानसभा पहुंचे हैं, मुख्यमंत्री से बात करने की कोशिश कर रहे थे। लंबा आप लोग धरना प्रदर्शन किए, उसके बाद आज विधानसभा में पहुंचे हैं, क्या कहेंगे?
परशुराम का शोभा यात्रा जो हजारीबाग इंटरनेशनल रामनवमी के, के नाम से बहुत फेमस है और पूरे इसकी चर्चा विश्व में होती है, सिर्फ और दूसरे राज्यों में नहीं, जिसे कि ख़त्म करने का बहुत बड़ा साजिश चल रहा था, जिसके लिए हम लोग सभी राम भक्त एकजुट होकर के और हम लोग ने छः दिन का अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल वहाँ पे किया। अंततः प्रशासन की टीम आकर के हमें आश्वस्त की कि नहीं, आप साउंड बजाइए, डीजे नहीं, तो हम लोग साउंड बॉक्स को ही डीजे मानते हैं। और बहुत सी बातें थी कि हमारे पारंपरिक अस्त्र शस्त्र पर भी पाबंदी थी, हमारे मंगला जुलूस पर एक सौ चौवालीस लग, लगा हुआ था। और भी मांग हमारे ये थी कि जो हम लोग मंगला में जो निकले हुए थे, तो मैं भी प्रभु श्री राम का जयकारा झंडा चौक पे करा था, हृदय स्थल है, तो वहाँ पे मुझ पर भी एफ I R कर दिया गया कि आप इस तरह से एक सौ चौवालीस भीड़ नहीं लगा सकते। तो भाई हमारा मंगला है, हमारे आस्था का ये पर्व है और हमारा होली के बाद जो पहला मंगल आता है वहीं से हमारे रामनवमी की शुरुआत हो जाती है। तो राम का जयकारा लगाना कहीं से गलत नहीं है। तो हमने ये भी कहा कि अगर राम का जयकारा लगाने से अगर हम पे एफ I R होती है तो निश्चिंत रहे, आप एफ I R की लिस्ट तैयार रखें, हम राम भक्त राम का जयकारा से पूरे शहर को भगवामय कर देंगे। और अंततः प्रशासन आकर के बोली कि आश्वस्त की कि चलिए आपकी बातों को मानते हैं, लेकिन हमें पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि बहुत सा हम लोग को कहीं से छला जा रहा है। तो हमने आकर के आज हमारी जो बड़का गांव की विधायिका है अम्बा प्रसाद बहन जो है, उनके पहल से मुख्यमंत्री से हम लोग का भेंट हुआ। हम समस्त राम भक्त यहाँ पे आए, साथ में इसकी आवाज़ को उठाने के हमारे साथ अजय भैया भी थे और पुरुषोत्तम भाई भी थे और विशाल वाल्मीकि भैया भी थे, जो कि पद यात्रा किए थे, पैदल रांची से यहाँ पहुँचे थे। तो ये देखिए राम भक्तों का ये आस्था है कि इनको पैदल चला दिया, किसी को भूखे बैठा दिया। तो हम आप समझ सकते हैं कि हमारी संवेदना, हमारी भक्ति को समझ सकते हैं कि कित-, कैसा वहाँ का पर्व होता होगा, क्या लोगों में भावनाएं होती होगी प्रभु श्री राम को लेकर के। उस भावना को लेकर के हम अपने मुख्यमंत्री के पास रखने की कोशिश किए, नम्र निवेदन किए, उन्हें हम आमंत्रित भी किए, आइए, क्योंकि आप भी एक सनातनी हैं और उसी के तहत आप आइए हमारे हजारीबाग रामनवमी इंटरनेशनल में आके देखिए कि किस प्रकार से हम लोग इंटरनेशनल रामनवमी मनाते हैं। और उन्होंने उनसे इन्होंने उन हम, मैंने ये भी कहा कि पिछली जो सरकार थी हमारे राम भक्तों पे पुष्प वर्षा हेलीकॉप्टर्स होता था, तो भैया अपना हेलीकॉप्टर जरा जरूर भेजिएगा, आप आए चाहे नहीं कम से कम हेलीकॉप्टर जरूर भेजिएगा पुष्प वर्षा करने के लिए, इससे राम भक्तों का उमंग चौगुना हो जाएगा। जिसे आप कहते हैं कि आप सब धर्म को सभी पंथ को लेकर चलने वाले हैं, तो इसका आप परिचय दीजिए। एक हेलीकॉप्टर भेज करके हम राम भक्तों पे एकादशी का जो, जो हम लोग का जो शोभा यात्रा होता है पुष्प वर्षा राम भक्तों पे कराइए और उसके बाद देखिए राम भक्तों का आशीर्वाद, आप राम प्रभु श्री राम का आशीर्वाद आप पे बरसता है या नहीं बरसता है। हमने तो कोशिश की, हमने तो एक पहल की है, हमने जहाँ तक हुआ हमने एक संघर्ष किया। अब प्रभु श्री राम जाने क्या स्थिति बनेगी, क्या होगा, किन किन पे एफ I R होगा, क्या पूरे हजारीबाग में इस रामनवमी होगा, लेकिन हम प्रभु श्री राम के कार्य से निकले हैं, उनके कार्य संपन्न कराने में अब जो भी बाधा आएगी सभी बाधाओं से लड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि हम सभी राम भक्त हैं। और हमारा हजारीबाग इंटरनेशनल इसलिए भी है कि ऐसे ऐसे राम भक्त पैदल भी चल पड़ते हैं अपनी भक्ति को लेकर के। हम गर्व से कह सकते हैं हमारा हजारीबाग का रामनवमी इंटरनेशनल रामनवमी है।
आपके हजारीबाग के विधायक कह रहे हैं अब जंग जो होगी वो ज़मीन पर होगी।
बिल्कुल जमीन पे हुआ। हमने तो कहिए कि चंद्रशेखर आजाद बन, बनने का कोशिश किया, झंडा चौक पर जाकर श्री राम का नारा लगाया मंगला में, तो एफआईआर हो गया जमीन पर, जमीन लेवल पर। जमीन लेवल पर जाकर के छह दिन का अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल निर्जला हम लोगों ने किया जाकर के। तो ये तो जमीन, जमीन संघर्ष तो जमीन पे किया ना हम लोगों ने। जमीन पकड़ के हमारे भाई ने 110 किलोमीटर की दूरी हजारीबाग से लेकर के यहाँ विधानसभा तक का तय किया और दो दिन तक रोते रहे। मीडिया के सामने इनका बाइट देखिए, रो गए। आप इनकी भावना को समझिए, अगर उस the follow up एक मीडिया, ये भावुक हो गए, उस इनकी भावुकता को देखिएगा तो समझ में आएगा कि राम भक्त कितने अपने प्रभु श्री राम के भक्ति में मंत्र मुग्ध हैं और क्या स्थिति वहां के राम भक्तों, क्योंकि ये आंसू सिर्फ एक अजय कुमार दास का नहीं था, ये आंसू हजारीबाग के तमाम राम भक्तों का था। अगर
प्रशासन जो है लगातार कह रही विधि व्यवस्था की जो है वो दिक्कत होगी, इसी कारण
मैं आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहूंगा कि एक संदेश है, मैं आज विधानसभा के पास खड़ा होकर के आपके सामने बाइट दे रहा हूं, ये मैं कह रहा हूं कि hemant soren सरकार जी से मेरा ये नम्र निवेदन है, अगर आप चाहते हैं कि क्षेत्र में उन्माद नहीं फैले, जो उन्माद की बोला जाता है डीजे से उन्माद होता है, उन्माद नहीं फैले, किसी विशेष रास्ता को में प्रोसेसन जाने से भी उन्माद फैलता है, विशेष रास्ता समझ सकते हैं। तो मैं ये कहना चाहूंगा, आप दारू, सिगरेट, गुटखा को एक महीना के लिए पूरे Jharkhand में प्रतिबंध प्रतिबंधित कर दीजिए। मैं आपको दावे के साथ कहता हूं, क्राइम क्राइम रिपोर्ट आपका गिर जाएगा और आपका जो रामनवमी है, सरूल है, कहीं कोई बाधा नहीं आएगी, चाहे कोई रास्ता में राम भक्त चले, कुछ नहीं। ये कंठ के नीचे जब दारू उतरता है ना, तो मति और गति सब भ्रष्ट हो जाता है। तो मेरा यही पहल होगा, मेरा यही निवेदन होगा Jharkhand सरकार से, आप सच में चाहते हैं कि राम भक्त सही से रामनवमी निकाले तो एक महीने के लिए सिगरेट, गुटखा, दारू सबको बैन कर दीजिए। मैं पक्का कहता हूं, कहीं कोई विवाद नहीं।
यानी राम भक्त दारू पीते हैं,
राम भक्त दारू नहीं पीते हैं। जब दारू बिकता है तो सभी पीते हैं, सभी पीते हैं, जितने भी लोग आम जनमानस सभी पीते हैं। देखिए, दारू पीने वाला को धर्म और ये कोई अथी नहीं होता है। अगर आप दारू बंद कर दीजिएगा तो इंसान ही ना पीता है दारू, और वही ना प्रोसेसन में जाता है और उसी का मति गति भ्रष्ट हो जाता है। आप दारू बेचना बंद कर दीजिए, बंद कीजिए। एक दिन दारू क्यों बंद किए आपने? एक दिन के लिए तीस तारीख को मान लीजिए प्रोसेसन है तो तीस तारीख को आपने दारू बंद करी, दारू की दुकान तीस तारीख को नहीं खुलेगी या इकतीस तारीख को नहीं खुलेगी। दो दिन क्यों? आप एक हफ्ता बंद कीजिए, दस दिन बंद कीजिए। आपके पास क्या पावर है? आपके पास इतना गार्ड है? आपके पास इतना मतलब कि फोर्स है कि जा करके जो जो भीड़ में जो नाच रहा, जो दारू पिया मद दारू पिया हुआ है, चाहे गुटखा खा रहा है, उसका आप जांच कर उसको भीड़ से निकाल के बाहर कर दे? नहीं कर पाइएगा। जहां काम करना है वहां काम नहीं कीजिएगा। अब व्यर्थ का डीजे पर आप लोग ये कर रहे हैं, सिर्फ राजनीति रोटी सेक रहा है लोग, चाहे सत्ता हो, चाहे पक्ष हो, चाहे विपक्ष हो। आप दारू को बंद कीजिए। आप मैं मैंने शुरू भी कहा था वहां पर जाकर के कि डीजे बजना चाहिए, बिल्कुल क्यों नहीं बजा?
डीजे बजेगा,
ये तो राम भक्त तय करेंगे ना। राम राम भक्तों की रामनवमी है, उसकी रूपरेखा राम भक्त तय करेंगे। कोई शासन प्रशासन क्यों तय करेगी भाई? हमने हम अपना पर्व कैसे मनाएंगे? ये कोई प्रशासन कैसे तय तय करेगा? ये सिर्फ और सिर्फ राम भक्त की टोली करेगी, तय करेगी कि उन राम भक्तों का ये राम जन्म उत्सव कैसे मनाना है। ये सिर्फ राम भक्त तय कर सकते हैं, कोई शासन प्रशासन कोई सरकार तय नहीं कर सकती है।
पैदल चल के आए रांची तक, क्या लगता है मामला सॉल्व हुआ? जिस मांग को लेकर आए थे पूरा हो गया?
नहीं, अभी पूरा क्या हमने मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री जी को आवेदन दिया है। अब बोले भी हैं कि सर विचार कीजिए, क्योंकि बात करने का आ, मौका नहीं मिला। तो उसके बाद अब देखिए आवेदन हमने दे दिया है उनको। अब क्या विचार करते हैं, क्योंकि सारा खेला यहीं से हो रहा है। आ, हम लोग भी इतना बेवकूफ़ नहीं है, क्योंकि सौ साल का इतिहास है रामनवमी का, तो सौ साल में अंठानवे साल रामनवमी एकदम शांतिपूर्ण तरीके से हर साल बीतता आया है। और अंठानवे साल तक कोई ना कोई डीसी, कोई ना कोई एसपी और कोई ना कोई सरकार रहे हैं, है ना। तो कभी किसी तरह का कोई प्रतिबंध नहीं रहा है। इधर दो साल से क्या हो गया है भाई जो आपको लगता है कि उन्माद फैलेगा, है ना। और सच्चाई ये है कि डीजे कभी hazaribag का रामनवमी में बजा ही नहीं है, है ना। आप डीजे डीजे बोल रहे हैं, डीजे होता ही नहीं है। और डीजे बुक करके लाने का किसी में भी उतना क्षमता नहीं है, क्योंकि उसका जो कॉस्ट होता है पाँच लाख, सात लाख रुपया, आठ लाख रुपया कॉस्ट होता है। हम लोग माने रामनवमी में जो भी बजता है ना, वो केवल साउंड सिस्टम होता है, बॉक्स लगता है, है ना, और एक म्यूजिक जिसमें ब्लूटूथ से लगा करके गाना बजता है, है ना, एम्पलीफायर, बस उसी के द्वारा बजता है। अब उसमें दस बॉक्स बांध दीजिए, बीस बॉक्स बांध दीजिए, है ना, बीट ज़्यादा मारेगा, थोड़ा साउंड ज़्यादा हो जाएगा, उसी को लोग डीजे मानते हैं। डीजे वो मतलब आज तक हजारीबाग में एक भी डीजे डीजे नहीं है।
क्या लगता है तुष्टिकरण की राजनीति का शिकार हो गए आप?
अब त्यौहार भी जो है ना राजनीति का शिकार होने लगे हैं, तो हम गुजारिश करेंगे, राजनीति अपनी जगह है, धर्म आस्था अपनी जगह है। आप कोई सीएम बनता है तो आप पूरे राज्य का सीएम होते हैं, आपसे अपेक्षा सभी जनता का होता है, आपको सबका सम्मान करना होगा, सभी जाति धर्मों का त्यौहार का आदर करना होगा, तभी एक कुशल मुख्यमंत्री आप कहलाएंगे।
जाते जाते हजारीबाग वासियों को क्या कहना?
मैं हजारीबाग वासियों के समस्त राम भक्तों को मैं ये कहना चाहूँगा, आप अपने रामनवमी, इंटरनेशनल रामनवमी की तैयारी कीजिए। प्रभु श्री राम हम लोग हमारे साथ है, बजरंग बली को भेज रखे हैं, बजरंग बली साथ में चलेंगे हमारे राम जन्मोत्सव जन्मोत्सव के शोभा यात्रा में। और ये शोभा यात्रा जिस प्रकार से होती आई है उसी प्रकार से होगी। मुझे अपने बजरंग बली पे पूर्ण विश्वास है, अपने प्रभु श्री राम पे पूर्ण विश्वास है। जय श्री राम।
तो ये राम भक्त हैं जो कि हजारीबाग से पैदल रांची पहुंचे थे और आज इन्होंने विधानसभा पहुंचकर मुख्यमंत्री hemant soren से मुलाकात की है। अब देखना होगा हजारीबाग की रामनवमी को लेकर क्या कुछ फैसला आता है, सरकार का क्या क्या रुख होता है। तब तक के लगातार बने रहें Jharkhand updates के साथ। धन्यवाद।